दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और इस घंटे को दबाएं मेरी वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए। नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका मेरी चैनल पे। दोस्तों, आज आप जानोगे कि कैसे आप REC के capital gain bonds, मतलब कि अंडर सेक्शन 54 EC bonds में अप्लाई कर सकते हो डायरेक्टली REC के official वेबसाइट से। एंड दोस्तों, ऐसा वीडियो शायद ही आपको पूरे यूट्यूब पे कहीं देखने मिलेगा। सो, दोस्तों, इस वीडियो को आप ध्यान से देखेगा, एंड तक देखेगा। मैं आपको सेफ, सिक्योर एंड बेस्ट तरीका बता रहा हूँ जिससे आप घर बैठे ही इन बॉन्ड्स के लिए अप्लाई कर सकते हो। सो, अब शुरू करते हैं डायरेक्टली REC के वेबसाइट से ही। दोस्तों, अभी आप देख पा रहे हो कि मैं हूँ recindia.nic.in पे। दोस्तों, ये Official वेबसाइट है रूरल इलेक्ट्रिफिकेशन की। ओके, सो नाउ यहाँ पे दोस्तों आपको सबसे पहले ये बता दूं कि ये आपको देखना है ताला। ये ताला क्यों देखना है? ताकि आपको इससे पता चले कि ये Official वेबसाइट है, ये सेफ एंड सिक्योर है। इस पे आप ऐसे टैप करोगे तो आपको यहाँ पे लिख के आएगा कि कनेक्शन इज सिक्योर। टैप करो, यहाँ पे आपको नीचे सर्टिफिकेट इज वैलिड लिख के आएगा। इस पे आप क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पे बता दिया जाता है कि ये सर्टिफिकेट जो है ये recindia.nic.in को इशू किया गया है एंड ये सर्टिफिकेट की वैलिडिटी डेट ऐसे है। सो, जिसका मतलब ये है कि यहाँ पे आप जितनी सारी इन्फॉर्मेशन देखने वाले हो, शेयर करने वाले हो, सबमिट करने वाले हो, ये सारी ही चीज़ें सेफ एंड सिक्योर हैं। अब बात करते हैं 54EC bonds के बारे में। तो यहाँ पे दोस्तों 54EC bonds को अप्लाई करने के दो मेजर तरीके होते हैं। एक होता है ऑफलाइन तरीका, एक होता है ऑनलाइन तरीका और एक तरीका होता है विच इज़ सेमी ऑनलाइन तरीका। तो ये तीनों चीज़ें क्या है ये आपको बता देता हूँ। सो, अब हम सबसे पहले issue highlights of 54EC bonds देख लेते हैं। तो इसके लिए हम यहाँ पे क्लिक करेंगे एंड एक पीडीएफ फाइल आ जाएगी जिसे हम डाउनलोड कर लेंगे जो इस फोल्डर में आ चुकी हैं। अब इस पीडीएफ को ओपन करते हैं एंड यहाँ पे हम जानते हैं कि REC के इन बॉन्ड्स की खासियत क्या है। तो यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हो ये जो इशू है ये REC capital bonds, capital gains tax exemption bonds के लिए है। क्रेडिट रेटिंग यहाँ पे इक्रा ने इसे ट्रिपल ए दी है, केयर ने ट्रिपल ए दी है, क्रिसिल ने ट्रिपल ए दी है and I N D triple A by India Ratings and Research Private Limited. So ये ट्रिपल ए रेटेड बॉन्ड्स होते हैं। ओके, यहाँ पे आपको फेस वैल्यू होती है rupees ten thousand per bond, issue price is rupees ten thousand per bond, coupon rate आपको यहाँ पे फाइव परसेंट एनुअली मिलता है। सो आपको ये फाइव परसेंट फिक्स ब्याज मिल जाता है। ये बॉन्ड्स होते हैं locked in period of five years में, सो आप इसे पाँच साल के पहले बेच भी नहीं सकते एंड ये नॉन ट्रांसफरेबल बॉन्ड्स होते हैं। ठीक है, इसकी जो इश्यू डेट है ये हर साल के अप्रैल फर्स्ट की होती है, एवरी फाइनेंशियल ईयर के अप्रैल फर्स्ट की होती है एंड फाइनेंशियल ईयर में मार्च थर्टी फर्स्ट को ही क्लोज डाउन हो जाते हैं। सो अगर हम 2021-22 की बात करें तो इस फाइनेंशियल ईयर के दौरान आप यहाँ पे जो है मिनिमम ट्वेंटी थाउजेंड की एप्लीकेशन कर सकते हो ऑफ टू बॉन्ड्स, या फिर आप मैक्सिमम फाइव हंड्रेड बॉन्ड्स की एप्लीकेशन कर सकते हो ऑफ रुपीज़ टेन थाउजेंड ईच, जहाँ पे ये मैक्सिमम फिफ्टी लैक्स रुपीज़ हो जाता है इन अ फाइनेंशियल ईयर। फिर यहाँ पे लिखा है कि अगर आप चेक या ड्राफ्ट बना के जो है अप्लाई करना चाहते हो तो आप R E C limited fifty four E C bonds लिख सकते हो, या फिर आप ये दूसरा नाम rural electrification corporation limited fifty four E C bonds लिख के भी कर सकते हो, ठीक है। इंटरेस्ट की इसमें पेमेंट होती है एनुअली, तो सालाना आपको एक बार यहाँ पे पाँच टके का जो पूरा जो ब्याज है वो आपको मिल जाता है। ये June thirty of every year मिल जाएगा। हम चलते हैं अब वापस आर ई सी की इस वेबसाइट पे। दोस्तों हम जितनी भी सारी यहाँ पे आज लिंक्स देखने वाले हैं, इन सारे लिंक्स को मैंने पिन कमेंट एंड डिस्क्रिप्शन में दे दिया है ताकि आप इन Official लिंक्स को डायरेक्टली क्लिक करके चेक कर पाओगे। अब यहाँ पे ये आपको कॉन्टैक्ट डिटेल्स भी देखने मिलती है, सो इस पर हम क्लिक करें, पीडीएफ फाइल डाउनलोड हो जाएगी एंड अब हमें चलना है फोल्डर में। कॉन्टैक्ट डिटेल्स में आपको क्या देखने मिलेगा, तो यहाँ पे आपको अगेन सारी इंपॉर्टेंट लिंक्स जो है, जो सारी Official लिंक्स है, ये आपको यहाँ पे मिल जाती है इस बॉन्ड से रिलेटेड आरईसी के, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आप यहाँ से देख पाओगे। जैसे कि अगर आपको कोई क्वेरी है पर्टेनिंग टू अलॉटमेंट स्टेटस तो आप यहाँ पे क्लिक करके देख सकते हो। बैंक डिटेल्स जो है जिस पे आप आरटीजीएस या एनईएफटी पेमेंट करके भी आप इन बॉन्ड्स के लिए अप्लाई कर सकते हो, आपको यहाँ से दिख जाएगी। एप्लीकेशन फॉर्म कहाँ डिपॉजिट करना है, अगर आप ऑफलाइन मोड में जाना चाहते हो तो लिस्ट ऑफ कलेक्शन ब्रांचेस का ये प्रोसीजर है। अगर आपको आपकी जो बैंक डिटेल्स है उसको चेंज करना है तो वो भी यहाँ पे है, और investors बाकी कोई अदर रूटीन क्वेरीज के लिए यहाँ पे क्लिक करके देख सकते हैं। तो ये जो पीडीएफ है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जब भी आप बॉन्ड के लिए अप्लाई करो इस पीडीएफ को आप हमेशा डाउनलोड कर लो, बेटर हो जाती है। आपको कोई क्वेरी या कंप्लेंट online रजिस्टर करनी है तो वो आप यहाँ से कर सकते हो। आपको यहाँ पे इनकी कॉन्टैक्ट डिटेल्स जो है, toll free number, email ID, ये सारी चीज़ आपको यहीं से मिल जाती है। बाकी और भी सारी डिटेल्स यहाँ पे पीडीएफ के नीचे दी गई है, आप इसे आराम से क्रॉस चेक कर सकते हो, ठीक है। अब ये तो हो गई ये सारी बातें। अब मेन चीज़ ये है कि आपको इसे online कैसे अप्लाई करना है। तो यहाँ पे दोस्तों इसका भी प्रोसीजर बताया गया है कि इसका प्रोसेस फ्लो क्या होता है। सो आप जब इस पर क्लिक करोगे तो आप यहाँ पे स्टार्ट डाउनलोड कर दोगे, आपको ये पीडीएफ फाइल आ जाएगी। तो ये है इसका पूरा प्रोसेस। अब मैं आपको ये डिटेल में बता देता हूँ, ठीक है। सो जब आप इसके लिए अप्लाई करोगे online तो ये देखिए कुछ इस तरीके से होगा कि जैसे कि आप जब भी आप ये वाली विंडो पे यहाँ पे आप क्लिक करते हो, ये हमें वैसे अभी ब्राउज़र में ले चलने वाला है। तो अब यहाँ पे होता है ये online एप्लीकेशन की पूरी लिंक। ओके, पहला एक प्रोसेस होता है which is download application form. Okay, अगर आप इस पर क्लिक करो तो ये एप्लीकेशन फॉर्म जो है ये आपको डाउनलोड करने का ऑप्शन मिलेगा। First option is download blank application. So blank application क्या होता है, इसमें बेसिकली ऐसा है कि भाई आपने कुछ भी नहीं भरा है, डायरेक्टली ब्लैंक एप्लीकेशन फॉर्म आ रहा है। देखो मैं आपको क्लिक करके बता दूं, यहाँ पे आपको आएगा एप्लीकेशन थ्रू आप किससे कर रहे हो, तो आप अगर आप डायरेक्ट ही कर रहे हो तो खुद आप यही रखोगे। ये नंबर ऑफ फॉर्म्स आपको एक चाहिए, दो चाहिए, वो आप देख सकते हो। फिर यहाँ पे आपको कैप्चा कोड इनपुट करना है। डाउनलोड पे आप क्लिक करोगे, फॉर्म ऐसे डाउनलोड हो जाएगा। फोल्डर में आपको इस जिप फाइल में फॉर्म नज़र आएगा, इसको आप यहाँ पे एक्सट्रैक्ट करोगे, ये पीडीएफ फाइल आ चुकी है एंड ये है ये पूरा फॉर्म, ठीक है। सो अब ये जो फॉर्म है इसमें आपको इंपॉर्टेंट चीज़ बता दूँ वो ये कि इसका जो एप्लीकेशन नंबर होता है ये हमेशा यूनिक होता है। सो दोस्तों अगर आप और किसी के नाम से बॉन्ड अप्लाई करना चाहते हो आपके फैमिली मेम्बर्स में, या फिर आप और ज़्यादा बॉन्ड्स के लिए अप्लाई करना चाहते हो you know except from this, मतलब इसके साथ, तो फिर आपको एक नया फॉर्म हमेशा डाउनलोड करना है, ठीक है, क्योंकि एप्लीकेशन नंबर हमेशा इन फॉर्म्स का यूनिक होता है। एवरी टाइम जब आप एक नया फॉर्म you know आप डाउनलोड करोगे तो आपको यहाँ पे हमेशा नया एप्लीकेशन नंबर नज़र आएगा। इस चीज़ का आप ध्यान रखें। सेम एप्लीकेशन नंबर वाले फॉर्म के चार पांच प्रिंट आउट लेके उसमें मत भर दीजिएगा, वो पॉसिबल नहीं है, ठीक है, फिर वो अलॉटमेंट नहीं होता है, फिर वो दिक्कत हो जाती है दोस्तों। इसलिए यहाँ पे आपको ये सारी डिटेल्स आपको ये फॉर्म का प्रिंट आउट लेके भरनी है एंड फिर आपको फिलअप करके भेजनी है। ओके, आइडियली आप ये ना करो तो ज़्यादा ठीक होता है, ज़्यादा बेटर होता है। वो कैसे आपको बताता हूँ। यहाँ पे हम जब नीचे आते हैं मैं आपको बता देता हूँ, जब आप इस लिंक पे आते हो ना, ये जो आर ई सी वाली जो लिंक थी जिस पे हमने क्लिक किया था, तो मैं आपको बता देता हूँ कि यहाँ पे आपको क्या करना है। एक बार हम बैक चलते हैं, यहाँ पे आपको डाउनलोड फिल एप्लीकेशन का ऑप्शन मिलता है। तो इस पे जब आप आते हो ना, अब ये है थोड़ा सा और बेटर ऑप्शन। बेटर कैसे एंड क्या है मैं वो आपको बताऊँ। यहाँ पे देखिए दोस्तों, जहाँ पे ये आपने फिल एप्लीकेशन किया तो आपको अब यहीं पे सारा जो है एप्लीकेशन का डेटा फिलअप करने का ऑप्शन मिल जाता है। जब आपको ये फॉर्म भरना है तो आपको क्या-क्या भरना है ये आपको सब चीज़ें बता दूँ। यहाँ पे आपको इन्वेस्टर कैटेगरी पहले सिलेक्ट करनी है। नॉर्मली अगर आप एक इंडिविजुअल हो तो आप यहाँ पे इंडिविजुअल सिलेक्ट करोगे एंड और किसी के लिए जो इतने सारे ऑप्शन है वो आप देख ही पा रहे हो। इंडिविजुअल आपने सिलेक्ट कर लिया, फिर आपको डिपॉजिटरी का ऑप्शन आता है जिसमें आपको फर्स्ट इज एन एस डी एल आता है। अब एन एस डी एल क्या है कि अगर आपका किसी ब्रोकर के पास अकाउंट है एंड आप चाहते हो कि आपके डायरेक्टली उसी पोर्टफोलियो में you know ये बॉन्ड्स ऐड हो जाए इलेक्ट्रॉनिकली, जो हमेशा ऐसा आप रखो तो ज़्यादा बेटर है, मतलब which is a preferable mode, क्योंकि यहाँ पे आपको दो तरीके होते हैं। इन बॉन्ड्स को अप्लाई करके जब अलॉटमेंट आती है तो उसे रिसीव करने के लिए एक तरीका होता है कि या तो आप उसे ऑनलाइन रिसीव करें या दूसरा होता है ऑफलाइन रिसीव करें। यूजुअली ऑफलाइन का मतलब होता है फिजिकल मोड। तो अगर आप ऑनलाइन रिसीव करते हो तो ये ज़्यादा सेफ है, क्योंकि ऑनलाइन मोड में जब बॉन्ड्स आपके डीमैट अकाउंट में आ जाते हैं तो आपको उससे you know उन सर्टिफिकेट्स को संभालने की ज़रूरत नहीं होती। सर्टिफिकेट्स फट गए, जल गए, घूम गए या you know किसी ने कुछ और कर दिया, वैसा कुछ नहीं होता। वो सर्टिफिकेट्स वो डायरेक्ट ऑनलाइन है तो आपको प्रॉब्लम आनी ही नहीं है। ऑनलाइन में ये होता है कि आपका जिस ब्रोकर के पास अकाउंट है तो या तो वो एन एस डी एल के साथ ऑपरेट कर रहे हैं या फिर सी डी एस एल के साथ ऑपरेट कर रहे हैं। एन एस डी एल पे आप क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पे डी पी आई डी मतलब कि आई एन के आगे के जो six digit and eight digits है वो आपको यहाँ पे पूरे करेक्टली फिल अप करने हैं। ये एन एस डी एल का ये जो डिटेल है ये आपको आपका ब्रोकर भी दे देगा, ठीक है, कि आपके अकाउंट से रिलेटेड ये क्या डिटेल्स है ये आपको शेयर कर देगा। Second is C D S L. So C D S L में नॉर्मली अगर डिस्काउंट ब्रोकर्स है जो आजकल ज़्यादातर सी डी एस एल के साथ काम करता है, बट ऐसा नहीं कि हर कोई डिस्काउंट ब्रोकर उनके साथ काम करता है, कोई एन एस डी एल के साथ भी काम करता है, ठीक है। तो आपको आपके ब्रोकर को अगेन पूछ लेना है कि भाई आपका जो सिक्सटीन डिजिट जो क्लाइंट आईडी है इन सी डी एस एल वो क्या है, तो ये आपको आपका ब्रोकर हेल्प कर देगा। दोस्तों अगर आपको बेस्ट ब्रोकर के बारे में जानना हो या फिर you know जो भी बेस्ट ब्रोकर्स अवेलेबल है in the market to open your demat account, ताकि आपको ये बॉन्ड्स उसमें आप डायरेक्टली रिसीव कर पाओ अलॉटमेंट के बाद, तो उनकी लिंक्स मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन एंड पिन कमेंट में दे दी है, चेकआउट कर लीजिएगा। ज़्यादा बेटर ऑप्शन है, एटलीस्ट फिजिकल से तो मच बेटर है, ठीक है।
थर्ड इज़ फिजिकल, अगर आप फिजिकल चाहते हो तो आप फिजिकल के लिए ऑप्ट ज़रूर कर सकते हो। इसके बाद आपको यहाँ पे डिटेल्स ऑफ इन्वेस्टमेंट अमाउंट भरनी है। सो अगर आप मिनिमम जो नंबर ऑफ बॉन्ड जो टू है वो अगर आप करना चाहते हो तो आपको ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ पे करने हैं। आप अगर उससे ज़्यादा करना चाहते हो तो ऑप्शन है आपके पास, आप मैक्सिमम पाँच सौ तक ले सकते हो। आप दो सौ लोगे तो इतने भरने हैं, उस हिसाब से है। तो ये आपको यहाँ पे फिलअप कर देना है। आपको फिर यहाँ पे चेक और इन्वेस्टर्स बैंक नेम, ठीक है, तो जो आप निवेश कर रहे हो उसमें ये चेक की सारी आपको डिटेल्स भरनी है कि आप कौन से चेक के थ्रू आप जो है इनको आप पेमेंट करने वाले हो। फिर पर्टिकुलर्स ऑफ इन्वेस्टर्स में आपकी सारी यहाँ पे डिटेल्स भरनी है, first holder name, PAN number, अगर और दो होल्डर्स है सेकंड होल्डर भी हो सकता है या फिर थर्ड होल्डर भी हो सकता है, तो आपको तीनों का नाम और तीनों के पैन नंबर भरने हैं। Father's name of first holder, Aadhaar number of first holder and बाकी ये सारी डिटेल्स। दोस्तों ये जितनी भी डिटेल्स है यहाँ पे के वाई सी डॉक्यूमेंट्स के साथ मैच करनी चाहिए, ये आपको ध्यान देना है। फिर bank particulars for payment of interest, so आप ये जो बॉन्ड्स जो आप अप्लाई कर रहे हो ये बॉन्ड्स आपको अलॉट हो जाएगा, तो उसके बाद आपको सालाना जो पाँच टके का जो ब्याज मिलेगा ये आपको कौन से बैंक में चाहिए, आपको उसकी यहाँ पे डिटेल्स बनी है, ये आपको सारी उसी बैंक के चेकबुक पे मिल जाएगी, ठीक है। तो ये डिटेल्स आप यहाँ पे ध्यान से भरिएगा। फिर आप यहाँ पे नॉमिनी की पर्टिकुलर्स भरोगे तो यहाँ पे आप एक नॉमिनी को अपॉइंट कर सकते हो। एंड दोस्तों आपको एक को तो अपॉइंट करना ही है, ये एक तरीके से कंपल्सन ही समझ लीजिए, क्योंकि अगर कल को अगर मेन जो बॉन्ड होल्डर है अगर उनको कुछ हो जाए तो एटलीस्ट ये पैसा ऐसा नहीं हो कि उसे कोई क्लेम करने वाला ही नहीं हो, ठीक है। तो नॉमिनी हो तो एटलीस्ट ये पैसा उसे मिल सकता है। यहाँ पे आप नॉमिनी की सारी डिटेल्स को इनपुट करके सीधा इसे सबमिट कर देंगे। हम चलते हैं ये वाली पीडीएफ पे भी, जहाँ पे ये पूरा प्रोसेस फ्लो बताया गया है। ये आप देख ही पा रहे हो, ये प्रोसेस फ्लो को भी आप समझ सकते हो जो अभी मैंने पूरा बताया है आपको यहाँ पे, ठीक है। तो यही सारी डिटेल्स ये देखिए आपको सारी यहाँ पे फिलअप करनी है। फिर आपको कैसे ऑनलाइन जो है सबमिशन करना है, ये सारी चीज़ें बताई गई हैं। एप्लीकेशन फॉर्म, फिर आपको आईडी प्रूफ्स को अपडेट करना है, एड्रेस प्रूफ को यहाँ पे अपलोड करना है, एंड जो भी अदर और कोई प्रूफ्स हो तो वो आप अपलोड करोगे। फिर आपको ये डायरेक्टली अगर आपको पेमेंट करनी है तो ये आप कर सकते हो, ठीक है। अब इसके बाद अगर आपको ये सबमिट एप्लीकेशन फॉर्म ऑनलाइन वाले ऑप्शन पे जाना है तो आप यहाँ पे वही फिल न्यू फॉर्म ऑनलाइन कर दोगे, फिर आप अपलोड कर दोगे ये पूरे एप्लीकेशन और केवाईसी डॉक्यूमेंट्स को जो आपको यहाँ पे करना है, जो मैंने अभी आपको पीडीएफ पे भी बताया था। यहाँ पे आपको होम का सेक्शन मिल जाता है। एक बार यहाँ पे हम बैक चलते हैं, ये सबमिट एप्लीकेशन फॉर्म ऑफलाइन का अगेन वही सिस्टम आ चुका है, तो आप यहाँ से आप ये देख पाओगे, ये जो मैंने आपको पूरा समझा दिया वैसे ही। अब अगर आपने जैसे कि you know in bonds के लिए अप्लाई कर लिया तो अब आप इसका स्टेटस कैसे चेक करोगे, तो उसके लिए आपको यहाँ पे चेक स्टेटस ऑफ 54 EC, ये R E C fifty four E C bond application, इस वाले लिंक पे क्लिक करना है। यहाँ पे आपको ये क्वेरी विंडो आ जाएगी। फिर यहाँ पे आप एप्लीकेशन नंबर इनपुट कर सकते हो या फर्स्ट एप्लीकेंट्स पेन, या फर्स्ट एप्लीकेंट्स नेम, ऐसे दो तीन डिटेल्स ये आपको जो भी यहाँ पे पूछी जा रही है, इनफैक्ट सारी आपको भरनी है, फिर आपको यहाँ पे शो कर देना है, ठीक है। यूजुअली इसमें जो है आप डिटेल्स आप भरोगे तो आप कोई भी दो डिटेल्स भी भरोगे तो आप यहाँ पे शो पे क्लिक करोगे, फिर आपको नेक्स्ट और एक लिंक आएगी, उस पर क्लिक करोगे तो आपको बता दिया जाएगा कि एग्जैक्टली अब आपके बॉन्ड्स का जो अलॉटमेंट स्टेटस है वो क्या है, ठीक है। अब यहाँ पे दोस्तों मैं आपको अलॉटमेंट से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन दे दूँ, वो ये कि आप देख सकते हो कि जैसे ही आप आरईसी को पेमेंट करते हो तो यहाँ पे बॉन्ड्स का जो अलॉटमेंट है, ये जो स्केड्यूल ऑफ बॉन्ड्स है, ये कुछ इस तरीके से किया जाता है कि जब भी आप first to fifteenth of the month के बीच में आप अप्लाई कर रहे हो इन बॉन्ड्स के लिए, तो आप किसी भी महीने में आप अप्लाई करो। इस वीडियो के एग्जाम्पल में हम जनवरी मंथ लेते हैं, बाकी आप किसी भी मंथ में आप कर सकते हो ड्यूरिंग द ईयर, ठीक है। तो यहाँ पे आप जब भी आप अप्लाई कर रहे हो तो अगर सपोज करो कि आपने एक से पंद्रह जनवरी के बीच में आपने बॉन्ड्स के लिए अप्लाई किया, तो आपको ये बॉन्ड्स अलॉट कब होंगे? ये बॉन्ड्स अलॉट होंगे इकतीस जनवरी को, क्योंकि वो होता है last date of the month, okay. अगर आप 16 से 31 जनवरी के बीच में बॉन्ड्स को अप्लाई कर रहे हो तो आपको फिफ्टींथ ऑफ नेक्स्ट मंथ, मतलब कि आपको 15 फरवरी को ये बॉन्ड्स अलॉट होंगे। इसके नीचे और ये इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन लिखी गई है अलॉटमेंट से रिलेटेड, वो ये कि दोस्तों इन डीमैट मोड ये बॉन्ड्स जो है ये क्रेडिट होते हैं इन्वेस्टर के डीमैट अकाउंट में within ten to fifteen days from the date of allotment. अब दोस्तों डीमैट मोड हमेशा is the most preferable mode, and ये क्या कहता है ये स्टेटमेंट, ये कहता है कि अगर आप एक से पंद्रह के बीच में अप्लाई कर रहे हो, जैसे कि अगर आपने यहाँ पे एक से पंद्रह जनवरी के बीच में आपने अप्लाई कर दिया तो आपको इकतीस जनवरी का अलॉटमेंट हो गया, ठीक है। वहाँ से भी दस से पंद्रह दिन लगेंगे आपके डीमैट अकाउंट में उसका क्रेडिट रिफ्लेक्ट करने के लिए, ठीक है। और उसकी जो क्वेरी है वो अब यहीं से आप देख सकते हो, यहाँ पे आपको आ जाता है लिख के कि वो बॉन्ड्स क्रेडिट हुए या नहीं इलेक्ट्रॉनिक मोड में, ठीक है। तो आइडियली ये फिर इसको अलॉटमेंट होते होते ये फेब्रुअरी एंड हो जाएगी, तो ऑलमोस्ट इतना लंबा टाइम लगता है, ओके। बट जो भी है ये यहाँ पे क्लियरली मेंशन्ड है। सेकेंड इज कि अगर आप फिजिकल मोड में अप्लाई करते हो तो बॉन्ड सर्टिफिकेट आपके रजिस्टर्ड एड्रेस पे, जो एड्रेस आपने एप्लीकेशन फॉर्म पे मेंशन किया है, वहाँ तक आने में इसे thirty to forty five days लग सकते हैं। सो, अगर आपने पंद्रह जनवरी के अंदर अंदर आपने अप्लाई किया है तो आपको इकतीस जनवरी तक बॉन्ड्स तो अलॉट हो गए, फिर वहाँ से आपको thirty to forty five days और देने हैं, मतलब ये ऑलमोस्ट आप मिड मार्च तक पकड़ लो जब ये बॉन्ड्स आपको डिलीवर होंगे। सो फिजिकल में काफ़ी टाइम लगता है, इसीलिए कंपनीज भी कहते हैं कि आप हमेशा you know डीमैट मोड के थ्रू जाए, वो ज़्यादा बेटर ऑप्शन है। एंड और एक इंपॉर्टेंट पॉइंट ये लिखा है कि इन्वेस्टर्स को यहाँ पे इंटरेस्ट कब से मिलना शुरू होगा। सो, जब से आरईसी को you know आपके फंड्स मिल चुके हैं वहीं से आपको इंटरेस्ट मिलना शुरू हो जाएगा। सो, दोस्तों इस तरीके से आप आरईसी के 54EC या capital gain bonds के लिए अप्लाई कर सकते हो ऑनलाइन। सो, अगर आपको मेरे इस वीडियो ने हेल्प की हो capital gain bonds या 54EC bonds for REC की सारी इंफॉर्मेशन के लिए, तो प्लीज़ आप मेरी इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर करें, अपने उन फ्रेंड्स एंड रिलेटिव्स के साथ भी ये वीडियो को ज़रूर शेयर करें व्हाट्सएप पे, जो इन बॉन्ड से रिलेटेड इन सारी इन्फॉर्मेशन को शायद नहीं पहचानते या नहीं जानते कि ये यहाँ पे अवेलेबल हैं। वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज़ आप मेरी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल नोटिफिकेशन आइकन को भी ज़रूर दबा दें, जिससे मेरी बेहतरीन वीडियोस आपके पास सबसे पहले पहुँचे।